यहाँ पर हम देखते हैं Advanced Mants जो की SSCGL के अंदर है वो हम देखते हैं यहाँ पर तो Advanced Mants के अंदर हम देखेंगे हमारे पासमे एक प्रेशन वह लिए है Trignometry तो Trignometry के बारे हम देखेंगे कौनसी प्रेशन वह लिए हमारे पासमे Trignometry तो हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर देखेंगे हम यहाँ पर पहली बाद तो देख लेते हैं ट्रिग्नोमेटरी हो देगा है यानि जो गणित की वह साथा जो भुजाओं और कॉर्णों के साथ में त्रिग्नोमेटरी देती है उसे हम त्रिकॉर्णमेटरी के अंदर हम देखते हैं उसके रैस्यों किस तरीके से बनते हैं जैसे माल ले जाते हैं एक हमारा ट्राइट एंगल माल लेते हैं इसी पर पूरी तरकॉणमिती डिपेंट रहती है तो यह जैसे कि हमारा राइट एंगल है इस राइट एंगल को नाम दे दिया समकॉण तरबुज को नाम A, B, C यह समकॉण तरबुज है अब इस समकॉण तरबुज में एक कॉण हमारा बनेगा ठीटा ये TapiTta है अब अगर हमे साइंट ठीटा की value निकालनी है तो साइंट ठीटा की value काशे निकालते हैं एक एक हैमर depends αुपरो भूला है लालवटे कटta इससे हम निकालते हैं सबसे पहले तृहां यहां पर भी कौन मुझेगा जैसे कि यहां पर कौन भूल रहा है जिस रिखा पर कौन बनेगा उस रिखा वो रिखा हमारी क्या क्या लाएगी आधार क्या लाएगी तो यह हमारा base क्या लाएगा यानि आधार क्या लाएगा हमेशा यह दियान रखना है यह हमारा lump क्या लाएगा और यह हमारा current क्या लाएगा इसी के आदार पर जैसे sin theta की value gram निकालनी है तो sin theta होगा यह हमारा यहाँ पर हम देखें इसको इस तरीकिस लिख लेते हैं sin theta cos theta ten theta और यहाँ पर लाल लंब आदार लंब फिर करण करण आदार तो यह होगा लाल बटिकक का नीचे आजाएगा cos theta और cos का उल्टा गया होता है sec theta और ten का उल्टा होता है cot theta तो यहाँ पर sin theta की value क्या होगी लंब आदे करण यह sin theta उपर sin theta उपर से नीचे देखेंगे हम जब भी sin theta की value निकारनी है उपर से नीचे देखेंगे और अगर हमें क्या है कौट ठीटा की विल्यून कारनी है जैसे मान लिए हमें कौट ठीटा की विल्यून कारनी है कुछ ठीटा की विल्यून कारनी है तो कुछ ठीटा की विल्यून कारनी है उपर से नीचे दे नीचे से उपर देखेंगे इस तरीके से यहाँ पर called theta की विलून करने तो अधार वटे लं्ब सोगा इस तरीके से. तो यहाँ पर cent theta की विलू क्या होगी? लंब वटे करण. लंब क्या है हमारा av और करण क्या है हमारा ac. तो av वटे ac हो जाएगा हमारा cent theta. इसी तरीके से अगर cos theta में निकालना है तो cos theta क्या हो जाएगा आदार वटे कर्ण इसमें देखें हम आदार वटे कर्ण तो आदार क्या है हमारा BC वटे कर्ण क्या है AC तो आदार वटे कर्ण हो गया इसी तरीके से 10 theta निकालना है 10 theta की विल्व क्या जाएगी को सक्षट तो को सक्षट तो को सक्षिट नीचे सी उपर जाएगा यानि कंण वटे लंब हो जाएगा कंड क्या है हमारा A C B p.üm इसी तरीके से सेक ठीटा की वेलू निकालने है सेक ठीटा की वेलू क्या हो जाएगी सेक ठीटा हो जाएगा हमारा करण बटे आधार करण हमारा क्या है एसी बटे आधार क्या है वी सी और फिर निकालते है कौट ठीटा कौट ठीटा की वेलू क्या होगी नीचे शूपड जाएंगे तो आदार बटे लंब आदार क्या है हमारा BC और लंब क्या है हमारा AV इस तरीके से हम value निकाल सकते हैं और उसके आदार पर हम कौन का मान निकाल सकते हैं sign theta में अगर हम देखें अगर कभी भी हम लिखते हैं वो single माना जाएगा यह sign और theta है यह single माना जाएगा single word है ऐसे नहीं कि इसका multiply कर दिया sign theta आगया तो multiply कर दिया वो हमें देखना है अगर सिर्फ sign लिखा हो कहीं पर तो उसका कोई मिनिक नहीं है यह हमें दान रखना है कहीं पर आगर sign लिखा हुआ है तो उसका कोई भी मिनिंग हम नहीं मानेंगे इसी तरीके से अगर हम भी लिखा हुआ है साइन ठीटा का स्क्वाइर इसको हम कैसे पढ़ते हैं इसको हम पढ़ते हैं साइन स्क्वाइर ठीटा ऐसे पढ़ेंगे साइन ठीटा का स्क्वाइर जो होता है उसको हम पढ़ते है sin square theta और इसी तरीके से अगर हमारे पास में इस तरीके से हो कि sin theta का square और sin square और theta square इस तरीके से हो तो इसको हम कैसे पढ़ेंगे तो इसमें अगर theta के भी square दे रखा है तो उसमें हमें देखना है कि यह क्या होता है sin square 2 theta होता है ये वाला बड तो इसके आदार पर हमें ये calculate करना है कि ये क्या बड है वो आ रहा है आप़ तो इसको हमें ये देखना है कि ये sin square theta इस तरीके से हम पढ़ते हैं sin square theta इस तरीके से हम इसको sin square theta को नहीं पढ़ते हैं तो ये गलत है इसी तरीके से हम देखते हैं अगर हमारे पास में दिया हो sin theta की power अगर दे रखी है minus 1 तो इसको हम पढ़ते हैं 1 divided by sin theta क्योंकि ये power minus 1 होती है ये inverse बोलते हैं तो sin inverse होता है 1 divided by sin theta अब हम देखें जिससे relation हमने देख लिया किस तरीके का value को क्या बोलते हैं उसको अब हम देखते हैं reciprocal जिए relation होते हैं reciprocal relation मतलब क्या है इसे sin theta है sin theta है वो reciprocal होता है kusek theta को आता है इसको हम देखते है 1 divided by kusek theta तो इसको हमारी क्या है theorem क्या बनेगी sin theta multiply कर देते है kusek theta से तो हमारे पास में एक आता है क्योंकि sin theta को convert कर देंगे 1 divided by cosec theta क्योंकि sin theta को हम क्या कर देते हैं 1 divided by cosec theta कर देंगे cosec theta और यहाँ पर cosec theta पहले से है तो यह दोनों आपस में cancel out हो जाएगा और 1 बचेगा हमारे पास इस तरीके से थरम बनती है sin theta multiply करेंगे sec theta से तो यह value आएगी 1 इसी तरीके से अगर हम cos theta को multiply करते हैं sec theta से तो भी value हमारे पास में बन आती है क्योंकि cos theta equal to होता है band by sec theta इसी तरीके से हम देखते हैं 10 theta और 4 theta का relation क्योंकि 10 theta और 4 theta यहाँ पास में उल्टे होते हैं वर इसी तरीके से रहेगा 10 theta और 4 theta का भी 10 theta 10 theta multiply 4 theta यह हमारा आता है 1 तो 10 theta को हम कैसे लिख सकते हैं 10 theta equal to band divided by cos theta होता है तो यह हमें पिदान डखना है तो यह होगा हमारा रएसी प्रॉकलरलेशन अब कैसे हम angles को लिखते हैं जैसे कि 0 degree angle होता है 30 degree angle होता है 45 degree का angle होता है 60 degree का angle होता है और 90 degree का angle होता है तो इनकी value fixed दी हुई है standard value है यानि standard angle है 0 degree 30 degree 45 degree 60 degree 90 degree तो यह 5 हमारे standard angle है इनकी value दी हुई होती है जैसे कि 45 का हम angle देखते हैं अगर हमें trigonometric relation के अंदर 25 का angle देखना है जैसे यह 90 degree का angle है और इसमें यह दोनों अगर 45-45 degree के हैं यह भी 45 degree का है और यह भी अगर 45 degree का है तो किस तरीके से relation बनेगा तो यहाँ पर हम बात करें जिसे कि यह हमारा A है यह B है और यह C है अब इसमें हम मान लेते हैं right angle कौन सा है B है अब एक angle 45 degree का है तो दूसरा angle भी 45 degree का होगा इसका मतलब क्या है कि अगर हम एक बुझा यहां से खेंश देते हैं यहां पर right angle से को दो बागों बाड़ देते हैं इस तरीके से एक बुझा हमने यहां पर खेंश की तो यहां पर भी 90 degree का है यह भी 90 degree का है तो यह 90 degree का कौन बनेगा और यह 45 degree का बनेगा यहां पर 45 degree का कौन बनेगा यहां पर 45 degree का कौन बनेगा और यह 45-45 दोण सब्के 90 degree बना लेंगे इसका मतलब यह जो प्लायन आएगी वो d आएगी तो dc equal to क्या हो जाएगा ad हो जाएगा इस तरीके से हम calculate पूटर सकते हैं या कोई भी भुज़ा दे राखी है उसकी वेलव निकाल सकते हैं का अब ये हमारी this में किस तई डसी घंःगी भने की के स्क्रीम यानि आदार मिंत्वर ईसक्राइब बनाना थो इसे Wait यह बहुत ज़्यदा काम आती है अगर हम जिसे यह बुजा है इसको ए मान लेते हैं तो यह भी ए होगी क्योंकि यह 35-25 डिए कॉण बनट रहा है जो 35 डिए के सामने की बुजाई बराबर होगी तो यह हमारा होगा यह बुजा है यह बुजा है और यह अची है यह हमें पता नहीं है तो उसके अपर आजाएगा लेकिन 2 का अंडरूट निकालेंगे हम क्योंकि यहाँ पर इसका रटा देते हैं तो AC का वेल्यू आजाएगा A अंडरूट टू यह AC का वेल्यू आजाएगा यह यह कर्ण की वेल्यू आजाएगी अब हमें इसमें 35 का मान निकालना है साइन 35 का मान जैसे यह बाला है यहाँ पर अगर हमें साइन पेंतारिस का मान निकलना है तो साइन पेंतारिस का मान कैसे निकलेंगे साइन पेंतारिस का मान क्या होगा सबसे पहले तो लाल बटे का से हम देखें क्या है साइन का मान लंबटे कर्ण लंबटे कर्ण लंब क्या है हमारा वी सी स्वाहन कितना जाएगा 45 मान आजाएगा वन अंडरूड 2 इस थरीके से हम ने केल्कुलेट किया 45 मान इसी तरीके से हम गें और हम निकाल साएं मान ली यह डिए किसका उस मे Hitman never cause25 का मान आजाएगा कर स Mensch का मान आCont अदार बटे पर आदार किया है हमारा ए और करण के आदारे किया हमारा वह यह यहां गती तलिक इंड अजया मा तो 10 45 के वेलिए हमारी एक होती है इसी तरीके से अगर हम इनका उल्टा निकाले जैसे कि sign का हो गया, cos का हो गया, 10 का हो गया अब इनके reciprocal के मान निकाले माले sign की जागे हम निकाले cos cos 45 का मान क्या होगा इसका उल्टा कर देंगे यानि 1 बटे रूट 2 का उल्टा करेंगे तो क्या हो जाएगा, यानि 1 डिवैड बाई 1 बटे रूट 2, तो रूट 2 उपर चला जाएगा, एक सी कर जाएगा, यानि रूट 2 बेरिवा जाएगी, इसी तरीके से यह हो गया हमारा किसका cos 45 का यानि cos 45 निकाले लिए हमने nesse 45 होगा है यह हमारा sep 45 का या इसे या इंशर कर देते हैं sin का उल्टा देखते हैं, पहले साइन का उल्टा होता है कुसेग कितना कुसेग तो कुसेग 45 का मान है वो कितना हो जाएगा sin 45 का उल्टा यानिकि अंडरूट 2 इसी तरीके से Cos 65 की जगए हम Sec 45 का निकाल ले Τो Sec 45 का मान भी Under Root 2 होगा इसी तरीके से 10 45 fine की जगए हम 25 का निकाल ले तो क웃 25 का मान भी क्या होगा, 1 काल्टा 1 ही होगा एक आ जाएगा वेले तो यह 45 वाले इंगल हमने निकाल लिया है आप हम निकालते हैं 30 डिग्री और 60 डिग्री वाले एंगल 30 डिग्री और 60 डिग्री वाले एंगल का मान क्या आता है अब जैसे हमारे पास में एक तरभुज है इस तरीके का तरभुज है इसमें हमने एक संपॉन तरभुज बना दिया इस तरीगे से समकूर्ट तरवज बना दिया एक तरफ हम 30 ले लेते हैं जैसे कि A B C, D यहाँ पर हम ले लेते हैं 60 डिगरी का कौन और यहाँ पर हम ले लेते हैं 30 डिगरी का कौन और यहाँ पर हम ले ले लेते हैं 60 डिगरी कौन शैम रहेगा वो दोनों तरफ अब हम देखें यहाँ पर यह दोनों तरफुजों के बारे में बात करते हैं यह दोनों तरफुज क्या है हमारे Yokulatoral Triangle है dings का मतलब है कि एक हमने क्या लिया है एक संभाव तरफुज लिया है विर्ट बातलब संभाव और यह हमारा 60 degree का है, अगर यह 60 है, यह 30 है, तो यह 90 वाला होगा, डी एंगल, तो त्रभुज के तीनों करणों का योग कितना होता है, 180, तो 90 और 60, 150, 150 और 30, 180, यहनी त्रभुज के तीनों करणों का योग भी 180 degree हो जाएगा, अब इसको अब्जर्ब करते हैं, सबसे पहले, अगर हम BD की value निकाल लें, जैसे कि यह समकौन तरभुज है, और अब हम मान लेते हैं, कि AB की value जो है, वो हमारी 2A है, इस AB की value, अब AB की value अगर हमने 2A मान ली है, यहाँ पर समकौन तरभुज के लिए लाइन खेंची हुई है, पीच वाली, यानि यह बाला इसको दो को मान लेका, यहाँ पर यह बुजा 2A की है, यह बुजा की लंबाई भी 2A है, यह बुजा की लंबाई भी 2A है, तो यह बुजा 2A की है, तो यह बुजा A होगी और यह बुजा A होगी, ऐसे हम कह सकते हैं, इसका मतलब हम कह सकते हैं, कि जो VD की value है, वो VD की value क्या है A D का square जो होगा वो कैसे होगा A B का square पाइथोगरस प्रमे से A B के square में से B D का square मैनिस कर देंगे अब A B का square क्या होता है हमारा A B हमारा 2A है 2A का square मतलब 4A square और B D का square B D का हमारी A तो A का square मैनिस कर देंगे तो यह हो जाएगा 3A square अब A D square की value आई है हमारी 3A square A D की value क्या आएगी यहाँ पर क्या करते हैं A भार आजाएगा और under root 3, 3 अंदर चला जाएगा तो A D की value आगी है A under root 3 अब A D भी हमारे पास में आगया है A under root 3 अब हम कोई भी value निकाल सकते हैं मिले sin 30 का मान निकालना है किसका मान निकालना है sin 30 का मान तो sin 30 का मान कैसे निकालना है sin theta होता है वही हम देखते हैं लाल बटे कक्का से sin theta क्या होता है लंब बटे कर्ण लंब क्या है हमारा अब sin 30 की बात कर रहे है 30 की बात कर रहे हैं मतलब angle यहाँ पर बन रहा है चीए एंगल यहां पर बनट रहा है तो आदार कौन सा होगा ये वाल आदार होगा ये वाली लाइन है जो आदार होगी ये वाली लाइन हमारी आदार होगी अब जब ये वाली लाइन आदार होगी तो हम कह सकते हैं लंब क्या होगा हमारा यह आधार है तो यह लंब होगा यह वाली लाइन तो इसके आधार पर हम देखें A आधार बटे कंड से हम देखें लंब क्या है हमारा यह आधार है तो यह लंब है लंब है A, यानि BD A value लंब है और कंड की value क्या है AV कंड अवी A, B करण है तो A और A, B की वेल्यू क्या है? 2A अब हम देखें कि ये A से ये कर जाएगा यानि बन डिवैड वे 2 तो साइन 30 का मान क्या आगा है? एक वटे दो आ गया अब साइन 30 का मान एक वटे दो है अगर हमें कुछ एक 30 का मान निकालना है तो कुछ एक 30 का मान दो आ जाएगा तो कुछ एक 30 का मान दो आ जाएगा हमारे पास में और साइन 30 का मान एक वटे दो आ गया अब इसी तरीकी से मान लिजिए हमें कॉस 30 का मान निकालना है तो कॉस 30 का तो कॉस चिटा क्या होता है? आधार वटे लम आधार क्या है हमारा आधार यही रहेगा AD AD की value क्या रहेगी आपर AD की value हमारे पास में जो हमने calculate की है A under root 3 और कर्ण क्या है हमारे पास में 2 A तो A से एक एंसे लाउट जाएगा यह अनि under root 3 बटे 2 आ जाएगा तो cos 30 का मान under root 3 बटे 2 आया है तो cos 30 का उल्टा क्या होता है sec ठीटा तो sec 30 का मान कितना आएगा 2 बटे अंडर root 3 तो यह cos 30 और sec 30 हो गया अभी हमें निकालना है 10 30 का मान 10 30 का मान कैसे निकालते हैं 10 30 30 का मान निकालने के लिए 10 का सुतर क्या होगा लंब टे आधार लंब क्या है हमारा इसके लिए लंब हमारा BD है BD की वेल्ट का है A तो लंब A divided by आधार आधार क्या है हमारा AD AD की वेल्ट क्या है AD की वेल्ट हमने निकाली है A under root 3 A से एक इंसलाप्ट हो जाएगा यानि 10 30 का मान आगया 1 divided by root 3 तो 10 का उल्टा क्या होता COD तो COD 30 का मान आगया जाएगा उल्टा यानि अंडर root 3 तो यह हमारे पास मान आगये है SIN 30 का मान आगया है COD 30 का मान आगया है 10 30 का मान आगया है और QSEC 30 का मान आगया है हमारे पास में और COD 30 का मान आगया है और यहां पर record 30 कमान आ गया है, fan 30 कमान भी आ गया है, तो यह सारी value हमारे पास में आ गई है, इसी तरीके से हम sign 60 कमान निकाल लेंगे, क्या निकाल सकते हैं, sign 60 कमान निकाल सकते हैं, तो यहां पर हम ले, अब sign 60 कमान निकालते हैं, इसी में, sign 60, तो sign 60 कमान कैसे निकाल लेंगे, अब angle कहां बन रहा है, यहां पर नीचे बन रहा है, अंगल, तो यह बना लेते हैं हम, एक और तरबज बनाएंगे, हम दुबारा से, यह हमने तरबज बना लिया, A, V, C, यह D बना लिया, अब यह क्या हमारा 60 था, और यह 30 है, अब इसके आदार पर बनाएं, sign 60 कमान, sign 60 कमान मतलब की angle ही आँ बन रहा है, तो आदार यह बना जाएगा, बीडी, और बुजा क्या हम मानी थी, हमने, यह 2A मानी थी, यह भी 2A मानी थी, और यह भी 2A मानी थी, और यह वाली क्या निकली थी, यह वाली जो, अंदर वाली बुजाती वो, A under root 3 निकली थी, A under root 3, अब sign 60 कमान निकलना, sign 60 कमान मतलब की लाल बटे कक्का से भी, अगर हम solve करें sign 60 कमान, तो, क्या हैगा, लंब बटे करना हैगा, अब लंब क्या है, हमारे पास में, अगर 60 एंगल नीचे दिए होगा, तो, लंब हमारा A under root 3 होगा, और करन क्या होगा, करन हमारा 2 A होगा, तो A से एक एंसल आउट होगया, यानि under root 3 बटे 2 आगया, अब sign 60 कमान under root 3 बटे 2 है, तो, कुसेक 60 कमान क्या होगा, कुसेक 60 कमान होगा, दो बटे under root 3 उल्टा कर दिए हम, इसी तरीके से अगर हमें कौस 60 कमान निकालना है, तो कौस 60 कमान क्या होगा, कौस 60 कमान निकालेंगे, तो नीचे बला आदार रहेगा, हमारा ये बली लाइन है, वो आदार रहेगी, जहाँ पर रहेंगल बना हुआ है, तो कौस 60 कमान क्या होगा, कौस 60 कमान, आदार हमारा क्या है, वीडी, यानि कि ये ए है, ये ए है, तो आदार हमारा ए है, अब बटे कर्ण, कर्ण की बली क्या है, 2A, एसे एक इंसलाट हो जाएगा, यानि बन बटे 2 आ रहा है, कौस 60 कमान, तो कौस का उल्टा क्या होता है, सेक, तो सेक 60 कमान क्या हो जाएगा, सेक 60 कमान आ जाएगा, उल्टा यानि 2, एक बटे 2 का उल्टा 2 हो गया, अब रहें ऐसे निकालते हैं, 1060 कमान, 10-6 का मान मतलब लंब बटे आधार और लंब क्या है हमारे पास में A अंडरूट 3 और आधार क्या है हमारे पास में A A से A कड़ जाएगा यानि अंडरूट 3 आगया 10-6 का मान अब 4-6 का मान नकलना है तो इसका उल्टा हो जाएगा यानि एक में इसका भाग देते हैं तो caught 60 का मान आ जाएगा एक वटे अंडरूट 3 तो हमारे पास में ये लेलिव भी आ गई है अब भी हमारे पास में 30, sin 30 का मान और 90 वाले मान भी सारे आ गए है अब हमें 0 degree और 90 degree का मान निकालना है कि 0 degree और 90 degree का किस तरीके से मान निकाल सकते हैं अब 0 degree और 90 degree का कैसे मान निकालेंगे जैसे कि हमें मान निकालना है sin 0 का मान तो पहली बाद तो sin 0 का मान क्या होता है वो हमें पता वोना चाहिए और उसके बाद में हम calculate करेंगे अब 0 कैसे निकालते हैं sin 0 कोई भी तरबुज हमने बनाया तो 0 किस तरह के से आ सकता है यह हमने तरबुज बनाया समकोन तरबुज अब यह वाला एंगल हमें 0 लाना है कैसे 0 आएगा माली जी यह 60 डिग्री है तो 30 डिग्री पे ले जाएंगे तो कैसे ले जाएंगे और यह चोटा हो जाएगा और 20 पे लाएंगे तो और चोटा हो जाएगा 10 पे लाएंगे तो और चोटा हो जाएगा इस तरह के 0 इसी लान पे आएगा sin 0 का माल यानि लंब और आदार हमारा सैम हो जाएगा और कर्ण भी हमारा सैम हो जाएगा यानि एंगल हमारा जिरो हो जाएगा तो जैसे हम लाते हैं जिरो को तो साइन ये जो एंगल निकाल रहे हैं हम साइन की, यानि साइन ठीटा की जो वैल्यू आएगी वो कैसे आएगी sin 0 की value आएगी एकदम 0 हो जाएगी यानि हम कह सकते हैं पूरा एक line पर आजाएगा यानि 0 हो जाएगा अगर हम 90 degree निकाल रहे हैं sin 90 का मान sin 0 का मान तो 0 हो गया sin 90 का मान निकाल रहे है तो sin 90 का मान कैसे निकालेंगे अब ये साइन नाइंटी का मान हम ऐसे निकाल सकते हैं कि ये जो एंगल है ये पूरा बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा जैसे हमने ये तर्बुज बनाया अब हम 90 डिगरी निकालना चाहरे हैं साइन नाइंटी यही पर एंगल पर ही तो 90 degree में इस तरीके बढ़ता जाएगा, यह इदर कड़ जाएगा, फिर यह 90 बढ़ जाएगा, इदर कड़ जाएगा, तो यह पूरा इस तरीके से हो जाएगा, तो 90 degree जब हो जाएगा, तो यह वजा और यह वजा बराबर हो जाएगी, यानि लंब और करण है, यहाँ पर ब तो कि लंब को ही हम 90 डिगरी की तरफ बढ़ा रहे हैं पहले अब यह जो हमारे पास तरूज है अब क्या कर रहे हम यह लंब को ही हम 90 डिगरी की तरफ बढ़ा रहे हैं यह लंब को ही हम बढ़ा रहे हैं तागि 90 डिगरी आ जाए तो ये लंब इदर move करता हुआ इदर आईगा, प्र इदर आईगा, इदर आईगा, इदर आईगा या predictive इसके बराबर हो जाएगा नबे डगी के लिए तो हम कह सकते है साइज नबे का मान क्या आजाएगा ? एक आजाएगा यानि कोई भी तरुट जब हम बनाते हैं तो उसमें साइन जीरो का मान और साइन नब्बे का मान हम निकाल सकते हैं अब हमारे पास में साइन जीरो का मान आ गया है और साइन नब्बे का मान आ गया है 5, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, अभी हमें निकालना है 10, cot and sec तो sin की बारत में 10って omega जो होता है हमारा प्लास में वह वो होता है sin theta बटे cos theta अब sin का मान हमें पता है sin 0 का मान 0 cos का मान हम निकालते सकते हैं cos 0 का मान का होता है एक बार इसी फर्मूले से हम cost 0 कमा निकालते हैं कोई cost 0 में पता नहीं है तो cost 0 कैसे निकलेगा कोई भी तुरूल है हम हरे पास में यह ठीक है यहाँ पर ठीटा बना हुआ है और cost ठीटा क्या होता है आदार बटे कर्ण तो आदार है हमारा वो कर्ण के बरावर होने चीए अब यह एंगल 0 करना है तो आदार यह बला कम होता जाएगा कम होता जाएगा आदार एक दम कर्ण के बरावर हो जाएगा तो 0 हो जाएगा इन cost 0 कमान क्या हो जाएगा कि दोनों ब्राव हो जाइँए आदर बटे करण यानी 1 ہو जाएगा आदर भी बड़ावर गण बड़ावर करण जिरो का मान बन तो sin 0 का मान जिरो है कौश 0 का मान बन है यह हमारा पास में आगिया अब हम क्या करें जैसे जब हमने तरवज में देखा था साइन ठीटा के लिए तो साइन ठीटा क्या था लंब बटे का करण अब लंब हमारा ये था और करण हमारा ये था अभी हमें अंगल जिरो लाना है ये वाला जिरो तो ये वाला अंगल जिरो का हो सकता है ये बाला angle 0 तभी हो सकता है जब lump हमारा 0 हो lump बटे करण में lump पूरा खदम करदे तभी तो 0 होगा यह पूरा 0 हो जाएगा lump यानि L की value पूरी 0 हो जाएगा कम होते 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 L की value 0 हो जाएगी तभी तो यह angle 0 होगा और इसका मतलब उपर 0 है, नीचे हम कुछ भी value रखें, हमेशा 0 ही आएगी, यानि sin 0 का मान 0 और cause 0 का मान 1 हो जाएगा अब इससे हम 10 theta की बोलने कलते हैं, 10 theta होता है, sin theta बड़े cause theta अब 10 theta में हम देखें, sin 0 का मान क्या है 0, cause 0 का मान क्या है 1 अब कोई भी संक्या है, 0 में कभी कोई भी संक्या का भाग देते हैं, 0 ही आती, तो 10 0, 10 theta है यही 10 जो 90 है, उसका मान भी 10 0 है, सबसे पहले देखें, 10 0, 10 0 का मान भी 0 हो जाएगा अब 10 90 का अगर हमने मन नकालना है, तो यह 90 के साथ solve किया हमने तो 90 तो हमने solve करी लिया पहले, 0 degree का पहले हम solve कर रहे हैं, फिर 90 देखेंगे तो 10 0 हमारा हो गया, 0 by 1 when 0, इसी तरीके से, 10 के बाद में cot 0 अब cot 0 नकालना है, तो cot 0 क्या होता है, 1 by 10 का 0, 1 by 10 का 0 क्या है, 0 कोई भी सेंगे हम 0 का बाद देंगे, तो वो indefinite होती है, यानि उसको हम measure नहीं कर सकते, not defined है इसी तरीके से, sec 0 का अगर हमें निकालना है, तो sec 0 क्या होता है, band divided by cos 0 और cos 0 की value क्या है, cos 0 की value 1 है, तो band divided by 1, यानि sec 0 की value 1 आ जाएगी इसी तरीके से, cos 0 की value निकालते हैं, तो cos 0 की value क्या हो जाएगी, band divided by sin 0 और sin 0 की value 0 है, तो band divided by 0, यानि undefend हो जाएगी, यानि हम cos 0 की value calculate नहीं कर सकते हैं इसी तरीके से, हम 90 degree के आख solve कर सकते हैं, 90 degree का जैसे solve करेंगे, अब 90 degree वाला फार्मूला हम देखें, जैसे यह हमारे पास हम तरवोज है, 90 degree का हम calculate कर रहे हैं, A, V, C, अब जैसे जैसे 90 degree के लिए हम देखें, पहले sin 90 लिए देख लेते हैं, अब 90 कोन सा है, यह एंगल हमारा sin 90, अब यह एंगल भी हमें sin 90 के लाना है, तो sin 90 को होता है, यह सैंटीटा होता है, लंबटे कर्ण, लंबटे कर्ण, तो लंब और कर्ण की value क्या होनी चीए, लंब और कर्ण है, यह हमारा आजार है, यह लंब है, यह कर्ण है, तो लंब और कर्ण बरावर होंगे तभी 90 डिग्री होगा यानि जो कर्ण की वेल्यू है यह पूरा यहाँ पर पहुँच जाएगा पूरा एंगल कम होते होते यह पूरा इदर किसकते जाएगा इदर किसकते जाएगा इदर किसकते जाएगा Cos 90 क्या होता है? आदारवटे करण Cos 90 जो है वो आदारवटे करण होता है यह हमारे पास में तृकॉण मिती का समकॉण तर बुज है A V C अब आधारवटे लंब हमारे पास में होता है Cos θिता का फार्मूला Cos 90 तो आधार है, यहां पर यह 90 है यहां पर कौन जो बना हुआ है वो 90 डिग्री का बना यह 90 डिग्री बनाना चाहरे है हम कॉस के लिए तो कॉस के लिए क्या आधार और कर्ण आधार हमारा कर्ण के बरावर होना चाहिए अब कर्ण है कही तरीके से बरावर होगा zero degree लाने के लिए हम इब देखना है तो यह zero degree इस तरीके चाहिएगा यानि कम होता होता हमारा पास में value वो कम होती जाएगी तो अब sign में तो हमने क्या इसको shift कर दिया दर ताकि कर्ण और लंबा हमारे, कर्ण और लंबा वारे बराब हो जाए अब ये एंगल हमें लाना है ठीटा नहीं कॉस के लिए कॉस ठीटा होता है आधार बटे कर्ण आधार कर्ण के बरावर अब कर्ण अगर आधार के बरावर हो जाएगा कर्ण ऐसे कम होते होते आएगा इस तरीके से तो जिरो हो जाएगा यहाँ पर so लेकिन cos 90 के value क्या होता है? so angle जो है, वो zero हो जाएगा अगर इसके कंद के बराबर आजाएगा, यह कम होता हो जाएगा angle जो कम आता है, कम आरा, कम आरा, कम आरा end में यहाँ पर angle जो बनेगा zero बनेगा यहाँ पर बनेगा तो cos zero का महाँ 0 होता है, अब हम क्या है? त्रिकोनमेटि का जो main सारणी है, वो बनाते हैं कि जो value हमारे पास में आईए, वो किस तरीके से आईए है इसको दो तरीके से और लिख सकते हैं सारणी किस तरीके से यानि 6 हमारे पास में इंगल है, 10 theta cos theta 10 theta अब 10 का उल्टा लिएते हैं cot theta और cos का उल्टा लिएते हैं sec theta और sin का उल्टा लिएते हैं cose theta इससे हम calculate करते हैं अब angle कोई से हम भी calculate करना है 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree, 90 degree sin 0 का मान 0 होता है हमने calculate किया sin 30 का मान 1 वटे 2 होता है sin 45 का मान 1 वटे अंडरूट 2 होता है sin 60 का मान अंडरूट 3 वटे 2 होता है और cos 90 का मान 1 होता है अभी हम इसको ऐसे shift कर सकते हैं इदर से इसको पलाट के लिख देंगे ये बाली को पलाट के लिख देंगे तो 1 यहाँ पर आ जाएगा अंडरूट 3 वटे 2 यहाँ पर बन आ गया यहाँ पर आ जाएगा अंडरूट 3 वटे 2 फिर 1 वटे 2 एक वटे अंडरूट 2 फिर यह इदर चला जाएगा यानि 1 वटे 2 और फिर 0 ते चला जाएगा यानि 0 अब 10 2 निकालना है तो send it out divided by cost 0 divided by 1 क्या होता है 0 इसमें इसका बाग देंगे तो 2 से 2 के इंसलाउट हो जाएगा यानि 1 बटे रूट 3 इसमें इसका बाग देंगे तो अंडरूट 2 से अंडरूट 2 कर जाएगा यानि 1 इसमें इसका बाग देंगे 2 से 2 कर जाएगा यानि अंडरूट 3 और इसमें इसका बाग देंगे, तो 1 में 0 का बाग देते हैं, तो वो not defined है, infinity या not defined अपके हो सकते हैं, इसी तरीके से cot का निकालना है, तो 1 का उल्टा cot, 1 divided by 0, infinity, यानि defend नहीं है, इसका उल्टा क्या हो जाएगा, under root 3, इसका उल्टा 1 का उल्टा 1 ही होता है, under root 3 का उल्टा क् बाग यहां पर, undefend का उल्टा, यानि 1 divided by 0, इसको भी बन के डिवैड में कर देते हैं, तो 0 पर चला जाएगा, तो 0 आ जाएगी, तो cot 0 आ जाएगा, या इसको ऐसे भी नहीं सकते हैं, इधर से हम उठा लेंगे, इसको इधर उठा लिया, इसको हमने इधर उठा लिया, य यहां पर, इसको यहां पर उठा दिया, और यह यहां पर रख दिया, अब निकालना है sec theta का, तो sec theta हम कहते है, sec 0 का मान, cos 0 का उल्टा, 1 का 0, 1 का उल्टा, 1 ही रहेगा, फिर under root 3 बटे 2 का उल्टा हो जाएगा, 2 बटे under root 3, फिर 1 बटे 2 का उल्टा हो जाएगा, अंडर root 2, और one का अल्टा हो जाएगा undefined, यानि हम defend नहीं कर सकते हैं। इसी तरीक से कुशेक का निकालना है, कुशेक zero का मान zero, कुशेक 30 का मान 2 हो जाएगा, बंबटे under root 2 का मान under root 2 ही रहेगा, फिर under root 3 बटे 2 का मान हो जाएगा, 2 बटे under root 3, 3 और एक का उल्टा एक ही रहेगा तो ये हमारी साड़मिज हैं जो बहुत इंपोर्डनठ है और बहुत काम यह अपर आती है आज आज मैने मैं जाने सोन्तूर क्रेणों कि इस सदूरूर कुछ रजरल। इसको मान लेते हैं प्लस 1 यह 0 है और इसको मान लेते हैं माइनस 1 ठीए अब sin हमेज निकालना है n pi sin n pi की जो value होती है वो होती है 0 ठीड पाई का मान 180 degree होता है अब 180 को किसे भी multiply करें वो हमेशा 0 ही आएगी क्योंकि sin 0 का मान 0 होता है अधर भी? हम इस line पर चलते हैं हैं खहीं भी तो यहां से यहां तक जब भी angle बनेगा वो बनी T का मानट जीरो होगा sin 0 का मान 0 sin बने T का मान भी 0 यहां से angle हम बढ़ाते जाते हैं इस तरीगे से इस तरीगे से अगर बढ़ाते जाएंगे तो वो बनेट्टी पे आके 0 हो जाएगा तो वो हमें द्यान रखना है कि sin 0 का मान 0 यानि sin n πाई का मान 0 होगा ठीक है अब क्या करते हैं हम cos πाई की बात करते हैं अब यह sin n πाई बालने 0 होगी cos n πाई cos n πाई का मान क्या होता है cos n πाई का मान n πाई नहीं है cos 2n πाई है डाइरेक cos 2n πाई का मान बनोता है कैसे निकाल लेंगे cos 2n πाई का मान बनोता है क्योंकि 2n πाई 2πाई का मान बनोता है 360 यानि cos 0 अब πाई हम नहीं गुमा सकते क्योंकि πाई गुमाएंगे तो इH minus में चला जाएगा इदर तो यह पूरा गुमाना पड़ेगा पूरा के पूरा हम भी गूमाना पड़ेगा जैसे cause के लिए हम निकालें तो cause के लिए कैसे बनेगा इसको हम एठा देते हैं sign को अदर बनाते हैं sign को यहाँ पर बनाते हैं यह 0 यह 0 यह प्लस 1 और यह माइनस 1 इसी तरीके से कॉस के लिए बनाएंगे हम इधर कॉस के लिए बना देते हैं कॉस्ट 2N5 कॉस्ट 2N5 इक्वल टू 1 तो यह हमारे पास में आएगा इसे की 1 तो यह माइनस 1 और यह 0 और यह 0 यानि कॉस्ट 3-6 डिगरी गुमाएंगे तो वो बनाता है तो जैसे हम देखें साइन 0 का मान यहाँ पर हम देखें साइन 0 का मान क्या होता है 0 होता है इसी तरीके से कॉस्ट 0 का मान क्या होता है 1 होता है तो यहाँ पर हम बन रख दिया हमने अब हम देखें, sine 181 degree, sine 181 degree का मान क्या है अब 0 से हम घूम कर के यहां तक जाते है 20 degree, तो 21 degree पर भी क्या रहा है, 0 ही यह रहा है, sine 182 degree का मान भी 0 ही है, आइसी तरीके से sine 360 का मान 360 का मान भी 0 ही है तो इसलिए हमने निस्कास निकास हो सकते हैं, कि sine n pi का मान 0 रहेगा इसी तरीके से अगर sin 90 का मान देखें, sin 90 का मान क्या है, sin 90 का मान है 1, जैसे यहाँ से यहाँ जाते हैं, 1 है, sin 90 का मान, अगर 270 जाते हैं, यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ तक जाएंगे, sin 270, जैनि 90, 90, 180, 180 जाते हैं, तो sin का मान हो जाता है, minus 1, यहाँ से यहाँ तक जाएंगे, हम, यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ तक जाएंगे, तो cos 180 का मान है, minus 1, इसी तरहीके से cos 360 का मान क्या है, cos 360 का मान 1 है क्योंकि गूम करके हम यहीं पर आ जाएंगे वापस अब इसी तरीके से हम देखें cos 90 का मान क्या है cos 90 का मान 0 है अब 0 कहाँ पर आएगा 270 भी भी आएगा यहनि cos 270 का मान भी 0 है तो हमें यह ग्राफ इताम रखना है cos के लिए इस तरीके ग्राफ बनेगा तो कि cos 0 कमा 0 होता है और यह sin के लिए ग्राफ बनेगा अब इसी से हम क्या है आगे यूज करेंगे इन फार्मूला को quadrant system क्या होता है quadrant system में एक trick हम देखते हैं trick क्या है ASTC trick है ASTC इसको full form हम बुल सकते हैं after school to college after S मतलब school T मतलब 2 और C मतलब college इससे हमारा क्या है बहुत सारे questions है वो help होगी यहां पर solve करने में जैसे ही है हमारे पास मित्रकौन में तीका चातुर्थांस बना दिया हमने अब ASTC हम लिख लें A में मतलब all positive रहेंगे S मतलब की sign positive रहेगा और S T मतलब की 10 theta positive रहेगा 10 theta और C मतलब की cos theta positive रहेगा तो cos theta positive रहेगा cos का उल्टा sec भी positive रहेगा sin theta positive है तो sin का उल्टा cos sec भी positive रहेगा और 10 theta positive है तो cos theta भी positive रहेगा तो ये हैं जहाँ पर angle positive हो रहेगा तो इसनके चत्रतांस को हम ऐसे बूल सकते हैं ये first चत्रतांस है ये second चत्रतांस है ये third चत्रतांस है और ये fourth चत्रतांस है इनके आधार पर हम first quadrant में जितने भी angle होंगे वो सभी positive मने जाएंगे क्योंकि यहाँ पर हम देखें इधर जो line रहती है वो positive रहती है तो यहाँ पर ये angle है इसको हम बोल सकते है 0 degree या 360 degree यहाँ पर जो angle आएगा वो 90 degree का आएगा क्योंकि यहाँ पर 90 degree का बनेगा यहाँ से गुम के हम जा रहे हैं 90 degree का बनेगा यहाँ पर 180 degree बनेगा और नीचे आएगे तो 270 degree का बनेगा तो इसके आदार पर हम निकालते हैं angles को अब second quadrant की बात करें second quadrant में क्या है केवल sine और cosec theta है वो positive रहेंगे बाकि जितने भी हैं वो negative मने जाएंगे इसी तरीके से third quadrant में हम देखें 10 theta और quarter theta है 10 theta quarter theta positive रहेंगे बाकि negative रहेंगे इसी तरीके से fourth quadrant में देखें cos theta और sec theta है positive रहेंगे बाकि सब negative रहेंगे अब यह किस से आ रहे हैं यह अक्छान से आ रहे हैं जिसे हम अक्छान से हम देखते हैं यह x success लेते हैं तो वो x success इदर positive x success लेते हैं और इदर हम क्या लेते हैं negative x लेते हैं इधर हम देखें y x लेते हैं तो यु पॉजिटर आंसे लेते हैं और एधर हम minus के y convelier negative y x लेते हैं तो उसके आदार पर हम solve करेंगे आगे जैसे इसी के आदार पर हम देखें यापर एक angle बना लिया हमने इसी यह angle बना लिया यह X है प्लस का तो यह माइनस का X हो गया यह प्लस का Y है तो यह माइनस का Y हो गया अगर हम कोई भी संख्या ले लेते हैं जैसे कि पूरे पॉजेटिव ले लेते हैं जैसे कि हमने यहां पर यह संख्या ले ले लिए P तो यह P पॉजेटिव है और ये ले लिया hypotenuse, यानि current current भी positive है और ये हमने ले लिया base, तो base भी positive है इसमें हम देखें P positive है तो अधर negative हो जाएगा इसको हम देखें edge edge ये positive है, ये negative है तो ये edge positive रहेगा सब तरफ edge positive माल लेते हैं, यानि hypotenuse है वो positive माल लेते हैं ये पॉजिटिव रहेगा एच लेकिन यह यहां पर minus p है तो इधर minus b रहेगा यानि base और धर भी positive रहेगा hypoteness से वो positive माह लेते हैं तो पहले क्वाट्रेंट में हम देखें यहां पर पहले क्वाट्रेंट में क्या बताए गया है पहले quadrant में हमारा hypotenuse भी positive है और perpendicular यानि की लंबे भी positive है और base भी positive है इसलिए सभी trigonometric function भी positive होंगे second quadrant में हम देखें positive हमारा सिर्फ लंब है और hypotenuse भी positive है तो इसका मतलब P और H positive है इसका मतलब सिर्फ sign क्योंकि हमारा इसको हम ऐसे कर देते हैं इसको करण कर देते हैं hypotenuse है इसको करण कर देते हैं ये करण कर दिया हमने जदा समझ में आएगा से और base को हम base ही रहने देते हैं और इसको lump कर देते हैं ये lump कर दिया है अब हम देखें करण और lump है ये दोनों किसमा आते हैं साइन ठीटा वाले माते हैं इसलिए यहाँ पर साइन ही पॉजिटिव रहेगा सालवटे का काम हम देखें लंबर कर्ण साइन ठीटा में लंबर कर्ण ही आते हैं और कुसेक ठीटा में लंबर कर्ण आते हैं इसलिए साइन ठीटा और कुसेक ठीटा ही positive रहेगा second quadrant में हमने देखा अब cos theta की बात करें जैसे second quadrant में cos theta की बात करें यहाँ पर cos theta क्या होगा cos theta negative होगा जैसे कि cos theta क्या होता है आदार बटे लंब आदार बटे करण आदार क्या है हमारा minus V और current क्या है हमारा plus K तो यानि minus की सेंगे आएगी negative ही आएगा तो कोई भी angle हम निकालेंगे वो negative ही आएगा sin theta के अलावा जो भी angle हम निकालेंगे वो negative ही आएगा चाहे हम 10 theta निकालें चाहे हम 4 theta निकालेंगे वो negative ही आएगा हम देखते हैं 3rd quadrant में 3rd quadrant में क्या है third quadrant में हमारा सिर्फ देखें कौन सी जी positive आ रही है base और lump आ रहा है यानि आधार base को भी हम convert कर देते हैं एक तरीके से आधार लेग देते हैं base को आधार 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 ठीक है अब इससे solve करें आधार और current किसमें आ रहा है आधार और current positive होने चीए तो इसमें हम देखें कि दो negative आ रहा है आधार और lump negative आ रहा है आधार और lump negative आ रहा है इसका मतलब हमारा 10 theta में है यह तो चीजी negative होती है negative negative कर जाएगा या पोजेटिव हो जाएगा यानि हम कह सकते है 10 theta ही positive रहेगा तो कि 10 सीटा क्या हुजता है, लंब बटे आधार, लंब क्या है हमारा, minus L, कर्ण क्या है हमारा, minus A, minus A, minus से minus कर जाएगा, यानि positive से हम क्या आएगी, तो 10 positive और 4 positive, बागी सम नेगेटिव आएगे इसमें, इसमें, इसी तरीके से हम दिखते हैं, फोर्थ क्वाट्रेंट में क् of cos theta ही positive रहेगा, और cos का उल्टा, sec theta ही positive रहेगा, बागी सम नेगेटिव रहेंगे, तो इस तरीके से हम क्या है, ये positive नेगेटिव डिशाइड करते हैं कि कौन सा एंगल positive रहेगा, कौन सा एंगल negative रहेगा, अब हम देखें 90 प्लस theta वाले जो concept है, अब TF मेथड जो है, रिय 90 प्लस theta का formula हमें नेकालना है, या 270 प्लस theta का हमें हमें करना है, तो कैसे positive negative रहेगा, जैसे हमान लोग 90 प्लस theta है, कोई formula है, 90 प्लस या minus theta, अगर 90 से प्लस जाएगा, तो sin theta को से डिशाइड रहेगा, और 90 से minus में सारे अंगल है, वो positive रहते हैं, इसी तरीके से 270 plus minus theta कर दे र प्लस जाएगा 270 से दरज की साड़ जाएगा तो कॉस टीटा और शेक टीटा प्लाइल रहेंगे और 270 से नीचे रहेगा एंगल तो 10 टीटा और कॉट टीटा नेगेट वर रहेंगे तो यह हमें दान रिट देना है तो जो एंगल कहा का पर चैंज होता है सिर्फ 90 डिगरी पर होगा और 270 डिगोरी पर एंगल चैंज होगा अब वह सेम्वाऊज होते हैं एंटर्चेंज होते हैं इसी तरीके से 180 plus minus theta में हम दिख सकते हैं अब 180 plus minus theta में क्या होगा 180 plus minus theta यानि 180 से minus रहेगा तो sain theta और kosak theta positive रहेंगे और जैसे जएधा जाएगा 180 से तो 10 theta और 4 theta positive रहेंगे तो यहाँ पर जो angle change होगा 180 plus minus theta में या फिर 360 plus minus theta तो यहां पर भी एंगल कितने पर चेंज हो रहा है 180 पर चेंज हो रहा है तो पॉजेटिव और नेगेटिव जो साइन है वह आम वे ध्यान रखना है पॉजेटिव और नेगेटिव साइन इनी के आधार पर लगाना है जैसे कि मानलो हमेज 120 डिगरी निकालना है साइन 120 डिगरी तो साइन 120 डिगरी का मान पॉजेटिव होगा या नेगेटिव होगा कैसे निकालेंगे इसको हम दो तरीके से लिख सकते है 120 को हम लिख सकते है sin 180-60 तो 180 मैंसे 60 जाएगा या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते है sin 90 plus 30 तो ये भी sin 120 रहेगा तो इस तरीके से हमारा जो answer है वो हमेशा positive रहेगा क्योंकि 180 मैंसे 60 जा रहे है तब भी हमारा positive रहे रहा है टी कौन से मारा है second quadrant मारा है इसलिए sin पर जो angle है वो हमारा positive रहेने वाला है तो इस तरीके से हम क्या है उनको calculate करते है जैसे मान लिजए sin 60 का मान हमें निकालना है तो sin 60 का मान कोई से भी method से निकालेंगा वो positive रहेगा sin 60 का मान क्योंकि sin 60 का मान क्या होता है sin 60 का मान होता है under root 3-2 वो positive रहेगा और cos 30 या तो sin 60 को बोल सकते हैं या cos 30 बोल सकते हैं cos 30 वो भी under root 3-2 रहने वाला है इसी तरीके से हम देखें मान लो sec 240 sec 240 का मान क्या रहने वाला है जैसे हम इसको यहाँ से निकाल लेते हैं अब देखें हम 240 अब क्या देख रहेते हैं sec 240 देख रहेते हैं अब sec 240 यह 240 डिगरी है अब sec में 240 240 का है 270 से कम है तो sec में 240 minus में आएगा value answer जो है हमारा वो negative में आएगा क्यों आएगा क्योंकि 270 से नीचे इदर की side हो गा यह और इदर क्या है 10 और 4 positive है sec positive नहीं है तो 270 को कैसे लिख सकते हैं या 240 को कैसे लिख सकते हैं क्योंकि 270 से नीचे है तो negative ही आएगा तो इसको हम लिख सकते है sec को sec 180 plus 60 240 डिगरी या फिर हम लिख सकते है sec 270 minus 30 तो यह भी आएगा इसी तरीके से अब यह value क्या है sec 60 यह value है इसको हम क्या लिख सकते हैं अब minus में आएगी value यानि 180 plus के start है इसको हम लिख सकते हैं minus के sec 60 यानि minus के जो sec 60 है sec 60 की value क्या होगी sec 60 की value minus के 2 होगी तो कि यह minus का sec 60 है 180 से नीचे 180 से plus हो रहा है यानि minus का sec 60 है यह 270 में से नीचे जा रहा है यानि minus के कुषक 30 है इसको हम बोल सकते हैं minus के कुषक 30 sec 60 या फिर इसको बोल सकते हैं minus के कुषक 30 तो minus के कुषक 30 है वो भी हमारा MINUS के 2 रहेगा 2 सब आर में से 30 जा रहा है MINUS की गुशे करती है तो इस तरिके से कैलकुल कर सकते हैं जिसके COS 1020 का निकालना है यह काइगाला है हमारे पास में COS 1020 तो कैसे निकालेंगे 1020 को निकाल सकते हैं 330 उचार न्ठीं MINUS 307 into 3 minus 307 into 3 कितना हो गया 0, 78 1, 1080 180 में से 60 minus कर देते हैं तो यह 360 का multiple है उसके according हम देखें तो यहाँ पर हम देखें कि यह कितना हो रहा है 307 into 3 minus के 60 हो रहा है तो minus के 60 आ रहा है 360 तो यह fix हो गया पूरा minus के 60 आ रहा है मतलब नीचे की side जा रहा है नीचे की side में cost positive रहता है इसका मतलब cost 60 का मान कितना आएगा 1 वटे 2 आएगा positive में ही तो यह से हम calculate करते हैं उसके बाद में दूसरे तरह के angle है वो हम बाद में देखेंगे नए studio के अंदर